TGT और PGT की कच्छाओं के लिए मैस का आज दूसरा एपिसोड है मैस सब्जेक्स में मैंने सेट थियोरी से स्टार्ट किया था पहले एपिसोड में मैंने सेट के प्रापर डिफिनिशन के बारे में सेट के पूरे सुरूप के बारे में मैंने आपको समझाया I hope कि आप सभी को सारी चीजे प्रापर बे में समझ में आई आज अगर आप यह वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप पहला फिसोड जरूर देखें जिसमें आपको बेसिक सारी जनकारी होगी क्या क्या टॉपिक हमको पढ़ना है इसके अंतरगत कैसे पढ़ना है किस रिदम से पढ़ना है सारी बाते आपको समझ में आएगी अगर आप पहला वीडियो देखें हैं इंड में मैंने टाइप साफ सेट पर फिनिस किया था मैंने पूरा पहले से क्लासिफिकेशन मेंसन कर रखा था कि हमारे पढ़ाने का सुरूप क्या होगा कैसे कैसे एक सेक्विंस बे में टापिक को यहाँ पर गन्क्लूड किया जाएगा लेके चला जाएगा उस कड़ी में हम लोग टाइप साफ सेट पर पहुँच चुके थे टाइप साफ सेट के पहुचने के बाद मैंने अपने हिसाफ से चीजों का क्लासिफिकेशन किया था मैंने कहा था कि अगर कोई सेट हम लोग यहाँ पर एक्स्प्लेन कर सकते हैं उस सेट को हम दो रूपू में पहले तो कटेगराइज कर सकते हैं पहली कटेगरी यहाँ पर इम्टी सेट की बनकर आती है जिसको हम लोग हिंदी में रिक्त समुच्चे के बारे मैंने आप सभी को बताया कि रिक्त समुच्चे को अंग्रेजी के और से कई सारे नामों से यहाँ पर जानते हैं जैसे कि हम इसको null set भी कहते हैं इसको हम लोग white set भी कहते हैं एक ऐसा समुच्चे होता है जिसके अंतरकत कोई भी element नहीं आता है जिसे example के तौर बे मैंने कहा था कि अगर हम natural numbers ले 12 और 13 के बीच में 5 और 6 के बीच में कोई भी प्राकृतिक संख्या ले जो एक से छोटी हो कोई भी पूर संख्या ले मतलब whole number ले जो की 0 से छोटी हो ऐसी संख्या है जो possible नहीं हो सकते हैं ऐसे जो मान संबो नहीं हो सकते हैं एक रिक्त समुच्य जनरेट करते हैं इस रिक्त समुच्य को डिनोट करने के लिए एक सिंबल फाई का यूज किया जाता है फाई के साथ साथ हम इसको open bracket से भी mention कर सकते हैं मतलब कहीं भी अगर आपको एक सेट ऐसे open bracket के रूप में लिख करके दिखाया गया हो उस सेट को हम लोग डिक्त समुच्य या empty सेट कहते हैं दूसरा एक ऐसा सेट होता है जिसके अंतरगर at least एक element जरूर आता है मतलब एक ऐसा समुच्य जिसके पास कम से कम एक element जरूर हो that means हम यहाँ पर इस सेट को यहाँ पर non empty सेट कह सकते हैं at least one element का मतलब एक का range है मतलब एक का यहाँ पर limit है कि कम से कम एक element हो जैसे कि कोई class है वो class तब तक खाली है जब तक उसमें कोई भी student नहीं है अगर एक भी student उस class में आकर बैठ गया तो class अब खाली नहीं रह गई वह class आपकी non empty class गया लाएगी non empty के दौरान मैंने देखा कि एक element भी हो सकते हैं एक से जादा भी हो सकते हैं इसलिए इनकी फिर से एक further category हम decide कर सकते हैं जिसमें मैंने कहा कि एक से शुरू होकर कि एक से जादा का जो situation हो सकता है वो infinite दख हो सकता है अर्था सेट के दो फिर से proper classification बन कर आए एक तो finite सेट दूसरा infinite सेट finite सेट का अर्थ होता है कि एक ऐसा सेट जिसके elements को आप गिन सके count कर सके जैसे कि अगर आपको हम कहें कि natural number 10 से छोटे लेने है whole number 15 से छोटे लेने है बढ़े लेंगे तो आप possible नहीं कि आपको counting नहीं possible हो पाएगी मतलब आप गिन नहीं सकते कि इतने elements हैं अर्थात एक ऐसा समच्चे जिसके ओयों को हम गिन सके उसको हम finite set कहेंगे एक ऐसा set जिसके ओयों को ना गिन सके उसको हम infinite set कहेंगे अगर हम finite और infinite की फिर से category यहाँ पर decide करें तो दो और proper category यहाँ पर generate होती है एक singleton set दूसरा universal set यहाँ से चीज़े आपकी फिर से derived होने जारी बड़ी होने जारी है singleton set एक ऐसा set है जिसके पास only one element है एक ही अगर element किसी set के अंदर गत हो तो उसको हम लोग यहाँ पर singleton set कहते हैं अब only one element के लिए बहुत सारे example possible है जैसे कि एक example मैं यहाँ पर इसके लिए ले सकता हूँ the set of prime number that is also even number मैं यहाँ पर कह दूँ कि set of prime number also even number अब आप सोचिए कि एक set हमारे पास है जिसके elements को हम prime भी कहें अर्थात अभाज भी कहें साथ साथ यहाँ पर हम एक समसंख्या भी कहें मैं इसका proper classification आपको थोड़े से समझाता हूँ मैंने कहा मैं explain करने जा रहा हूँ singleton set के बारे में singleton set एक ऐसा set है जिसके पास केवल एक element हो only one element अर्थात उस set के अंदर केवल एक element रहेगा तब ही हम उसको singleton set कहेंगे example के तोर पर मैंने आपको बताया कि set of prime number set of prime number also even number अगर आप number system का proper concept जानते हैं तो आपको पता है कि prime संख्या मतलब prime number मिन्स अभाज संख्या और even मिन्स आपकी संख्या एक ऐसा element एक ऐसा number होता है जो कि prime भी होता और 7-7 एवन भी होता है इनके अलावा कोई और number possible नहीं है दो एक ऐसा number है जो कि prime मतलब अभाज भी है और 7-7 एवन number भी हो तो वह आपका एक singleton set बन गया current में president किसी country का एक ही हो सकता है prime minister एक ही हो सकता है मतलब एक ऐसा set जिसके पास possibility ही एक elements देने की हो वही set आपका singleton set कहलाएगा दूसरा set आप लोग समझने की कोशिस करिए जिसको हम लोग universal set कहेंगे universal set के बारे में मैं आपको समझाने जा रहा हूँ इसको ध्यान से समझिएगा क्योंकि इसका यूज बहुत है आगे चलकर कि आपको universal के बारे में समझना होगा इसको denote करने के लिए symbol या तो हम you लगाते हैं या तो कभी-कभी हम ऐसे denote करते हैं यह एक ऐसा set होता है एक ऐसा set है जो एक से ज़्यादा sets को contain करता है मतलब अगर किसी एक operation के during हमारे पास कुछ set है suppose करी A है, B है, C है, D है अगर A के सारे elements, B के सारे elements C के सारे elements, D के सारे elements किसी एक नए set में मिल जाए तो वह set इन सभी का universal set कहलाएगा यह set जो यू होगा इन सभी का universal set कहलाएगा जैसे अगर हम number system की बात करें तो मैंने classification आपको दिया था जो real number होगा वह सभी rational और irrational का सभी rational और irrational का universal set कहलाएगा क्योंकि इसके भी सारे elements real में रहेंगे और इसके भी सारे element real में रहेंगे अगर हम यहाँ पर बात करें rational को फिर से कटेगराईज कर दे सपोच करी integers आगे और fractional आगे हम integer और fractional की भी बात करें यह सब भी real इस समय जो यहाँ पर हमारे पास rational number होगा वह rational इसका जो है super set होगा या हम ऐसे कह सकते हैं कि इसका जो है universal set होगा और यह real तो सब का universal है ही है मतलब अगर कोई भी एक operation पर फार्म करे चाहे कि हम union की intersection की या कोई भी set से related operation पर फार्म करे एक ऐसा set जो की सब को hold कर सके मतलब सारे elements को hold कर सके वही universal के अंदर गताता है अब universal नाम ही सुनते ही हमारे remark में आ जाता है कि एक ऐसा collection होगा जो सब को hold करता होगा कभी कभी इस सीज़ पर लेके हम confused भी होते है जैसे मालीजे मैंने कहा कि एक real number सभी numbers का universal है सभी number का universal set है क्योंकि real number जो होता है जिसको हम यहाँ पर वास्तिक संख्या कहते हैं इसके अंतरगत ही सारी संख्याएं यहाँ पर generate होती है चाहे हो आपकी rational number हो चाहे पुडांग संख्याए हो चाहे पूड संख्याए हो चाहे प्राकृतिक संख्याए हो सब के सब part है किसके real number के इस समय हम real number को universal set कह सकते हैं अर्थात हम इस real number को आर्ट से इंडिकेट करें तो हम इसको U से भी mention कर सकते हैं, यह हमारा universal set है, सब पोच कर यह मेरे पास एक set, दो-तीन set का combination है, आप लोग भ्यान देंगे तो समझ में आएगा, जैसे मालीजे इसके पास 2, 4, 6, 8 कुछ ऐसे elements है, इसके पास मालीजे 1, 3, 5, 7 ऐसे 5 तक के elements हैं, इसके पास यहाँ पर 6, 7, 8 ऐसे कुछ elements हैं, एक ऐसा set U, जिसके पास इन सभी के elements हों, जैसे 1 है, 2 है, 3 है 4 है, 5 है, 6 है, 7 है, 8 है, 9 है 10 है, अब आप देख रहे हैं, चाहे इसके elements की बात किया जाए, ओ भी उसके अंदर है इसके elements की बात करें, यह भी इसके अंदर है इसका भी elements इसके अंदर है, उसके पास और भी extra elements है, तो वह सभी set का universal set कहलाएगा, universal का अर्थी हो गया कि सब को contain करना, मतलब अगर किसी operation के during हमें एक से ज़्यादा set ले रहे हैं तो सभी sets के element को वह hold कर सकता है और एही set आपका universal set कहलाता है जिसको हम generally use है या तो हम इस प्रकार की symbol से इसको हम indicate करते हैं, आपको जब हम इसके relate करते हुए operations को समझाएंगे, proper calculations लेंगे तो यह ज़्यादा समझ में आएगा, generally लोग को यह लगता है कि universal मतलब एक ऐसा चाहे, जो भी प्रकार के set है उन सभी का combination हो उन सभी का combination मतलब उसके पास infinite तक के elements है, अब जैसे कहीं पर इसकी बात कोई करे, कहे गए कि यहाँ पर एक से लेकर हमने का 10 तक के elements है अब कोई set इससे भी बड़ा हो सकता है लेकिन current situation में, current sets का universal है, मतलब इस process के दौरान, इस process के दौरान अगर इस segments को लिया जाएगा, इस समय यह universal होगा, वो सकता है किसी और combination के दौरान universal में एक से लेकर infinite तक के elements हो लेकिन उस समय बाकी sets के अंदर भी बहुत सारे elements आपको दिखेंगे तो universal को दिमाग में इतना रखिएगा कि during an operation in the set theory it is the super set you can say it is the super set of all the sets, मतलब बाकी सारे समुच्चेों का, या सबसे बड़ा समुच्चे होता है, उन सारे elements को hold करके रख सकता है, तभी इसको हम लोग यहाँ पर universal set कहते हैं बाकी इसके बारे में और जानकारी में धिरे-धिरे आपको देता रहूँगा, वह सारी बाते आपको समझ में आनी सुरू हो जाएंगी, आती रहेंगी इसके बाद देखिए अगला topic जो हम ले रहे हैं, वह है equal and equivalent set, इसको समझने की कोसिस करिएगा, equal and equivalent set क्या है, मैं आपको समझाता हूँ, सबसे पहले equal को हमने कहा समान, और इसको कहा मैंने समतुले समुच्चे, समान और समतुले समुच्चे कि मैं category आपको निर्थारित करके समझाता हूँ, जैसे मैंने माली जी एक set लिया, A, जिसके पास elements है A, B, C, और एक दूसरा set मैंने लिया B, यहाँ पर मैंने लिखा 1, 2, 3, अब आप ने देखा कि अगर हम लोग यहाँ पर इन दोनों sets के कॉर्डिनल नंबर फाइंड करें, यन आप A, तो इसका कॉर्डिनल नंबर 3 होगा, यन आप भी इसका कॉर्डिनल नंबर 3 होगा बट elements सेम नहीं है, दोनों के आव्याओ समान नहीं है, आव्याओ की numbering समान है, उनकी counting समान है एक दो ऐसे समुच्चियों का समूँ जिसके कॉर्डिनल नंबर सेम हो, इप कॉर्डिनल नंबर आर सेम अगर हम equivalent set कहेंगे मतलब उनको हम समतुल समुच्चे कहेंगे मतलब अगर केवल दो sets के cardinal number समान हो गए तो वह दोनों set आपके equivalent set कहलाएंगे अर्थात इस समय A और B जो हमारे पास यहाँ पर सिनारियो दिया है इस दोरान A equivalent है B के A equivalent है B के लेकिन एक दूसरा हम definition यहाँ पर दे रहे हैं इप ध्यान देना cardinal number पहली चीज़ cardinal number and elements elements both are equal या both are same both are same then it is called it is called equal set ध्यान देने की बात है आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि equal और equivalent में क्या differences है इन दोनों sets को हम equivalent तो कह सकते हैं लेकिन हम equal नहीं कह सकते हैं इन दोनों को हम equivalent कहेंगे अर्थास सम्तुल कहेंगे बट हम इनको equal नहीं कह सकते हैं जब यहीं पर एक हम दूसरा pair लेते हैं दो sets का तो हम सायद आपको समझा पाएं कि यहाँ पर यह दोनों सेट्स आपके एक्क्वल हैं जैसे कि मालीजे मैंने एक सेट लिया A उसके पास है A, B, C एक दूसरा सेट मैंने लिया B इसके पास है B, C, A अब आपने नोटिस किया इनके कारडिनल नंबर से अगर मैंने देखा यह नाफ A is equal to 3 इसका कारडिनल नंबर मैंने देखा यह नाफ B is equal to 3 मतलब कारडिनल नंबर सेम है अगर हम elements की बात करें कि दोनों के elements आपस में मैच कर रहे हैं भले ही order का difference है जैसे यहाँ पर A, B, C लिखा है यहाँ पर B, C, A लिखा है इससे कोई फरक नहीं बढ़ता है इस दोरान यह दोनों sets आपके equal है क्योंकि इनके cardinal number और इनके elements दोनों equal है अब आपने notice किया अनुभो किया कि क्या comparison किया जा सकता है दोनों के बीच में यस compare हम कर सकते हैं किसको equal को और equivalent को द्यान दीजेगा equal को और equivalent को अर्था समान को और समतुल्य को समान को और समतुल्य को कैसे हम compare कर सकते हैं ध्यान दीजेगा हमने देखा समतुल्य में किवल एक condition की requirement है क्या कि cardinal number सेम होने चाहिए मैंने पिछली class में आपको cardinal number की बारे में बताया था यहाँ पर दो चीज सेम होनी चाहिए मतलब cardinal number और साथ साथ मैंने कहा था कि elements भी सेम होने चाहिए तो दोनों के बीच equality हो cardinal number भी सेम हो और elements भी सेम हो जबकि उसकी केवल एक ही requirement है इसलिए हम कह सकते हैं कि all equivalent is set to be all sorry यहाँ पर मैं बोल रहा था कि all equal is set to be equivalent मतलब हम सभी equal को equivalent कह सकते हैं क्यों कह सकते हैं क्योंकि उसके पास cardinal number का सेम होना पहले से fix है but you cannot say मतलब यहाँ पर अगर मुझसे कोई कहे सभी समान समुच्चे समतुल है तो आप कह सकते सर यस बिलकुल है लेकिन अगर कोई आप से कहता है क्या सभी सम्तुल समुच्चे समान है तो आप कहेंगे सर नहीं हो सकता है example आपने देखा जैसे मैं अनलीजी मैरे पास एक example और मैं यहाँ पर ले करके आपको समझा दूँ मालिजी यहाँ पर यम यन है यहाँ पर एक दूसरा सेट है मेरे पास suppose कर यन और यम है अब आपने नोटिस किया कि इनके पास दो elements है इनके पास भी दो ही elements है मतलब इनके कारडिनल नमबर सेबम है elements भी सेम है यहाँ बराबर भी है दोनों सेट्स आपके सेम है, अब दोनों सेट्स सेम होने के साथ साथ कार्डिनल भी सेम है, तो यहाँ है इनको equivalent भी यहाँ पर कह सकते हैं, दोनों सम्तुल्ले भी है। बट यही चीज अगर यहाँ लिखा होता दूसरे में 1,2 लिखा होता तो कॉर्डिनल नंबर तो सेम होता लेकिन elements equal ना होते इसलिए wordsets आपके equivalent तो होते बट equal नहीं होते यहाँ फरक है equal और equivalent के बीच में equal और equivalent को हम लोग इस परकार से यहाँ पर differentiate पिखे हो है bend diagram क्योंकि यह सबसे important part set theory का होता है bend diagram क्या है bend diagram एक diagrammatic representation है किसका एक से ज़्यादा sets या sets से related जितने भी operations पर फाम हो सकते हैं उन सभी का इसके बारे में बताया गया कि इसको हम logic diagram भी कह सकते हैं इसको हम set diagram भी कह सकते हैं आप इसके different different नाम यहाँ पर दे सकते हैं इसका स्रीय जाता है John Wynn को जो की around 1880 के आसपास की बात है ओ भी inspired थे with the Euler diagram Euler mathematics के बहुत बड़े scientists थे जिन्होंने mathematics और science की technology की science और technology की छेतर में बहुत बड़े-बड़े inventions किये हैं अगर आप science background के हैं math समझ रहे हैं पढ़ रहे हैं तो आप Euler को नहीं मतलब Euler के बारे में ऐसा हो ही नहीं सकता कि नहीं जानते होंगे Euler को बहुत भली बात जानते होंगे Euler से inspired होकर कि उन्होंने इस प्रकार का एक representation किया कि अगर हमें किसी एक group या groups के combination को कहीं पर explain करना है तो theory की मदद से हम लोगों को समझा नहीं सकते properly हमें उसके लिए figure का साहरा लेना पड़ता है figure की मदद से हम लोग बड़े से बड़े critical data को आसान तरीके से लोग के सामने represent कर सकते हैं और बड़े से बड़े operations को easily handle कर सकते हैं इसके लिए John Wynn ने bend diagram invent किया और उसके अंदर कुछ special symbols या figure का यूज करके उन्होंने बड़ी सी बड़ी criticality को remove किया मैं आपको बताता हूँ कि bend diagram के अंतरगत अगर हम bend diagram की बात करें तो bend diagram के बारे में मैंने बता दिया bend diagram के अंतरगत दो प्रकार के symbols का प्रयोग किया जाता है एक तो circle का यूज किया जाता है circle और दूसरा rectangle का यूज किया जाता है मैं एक एक के बारे में पहले समझा देता हूँ कि circle और rectangle का प्रयोग कैसे किया जाता है circle के circle का यूज किया जाता है to collect या to represent to represent one set figure हमारे सामने है rectangle दूसरा figure है हमारे सामने rectangle rectangle को हम लोग कहते हैं आयत आपको पता है अची तरह से इसको हम बृत कहते हैं और इसको हम लोग आयत कहते हैं यह जो rectangle अर्थात आयत होता है यह contain करता है more than one circle यह एक से अधिक circle अर्थात एक से अधिक set को contain करता है contain more than one circle circle का मतलग sets एक से ज़्यादा sets को hold करता है अर्थात it hold या it represents यह किसको represent करेगा it represents universal set यह universal को represent करेगा मैं आपको example एक छोटे से दिखा देता हूं कि आपको सारी बाते समझ में आ जाए मतलग जब हमें किसी set या set से related operations को handle या solve करना है तो उस दोरान हमें set को और set से relate करते ही universal set दोनों को एक figure के माध्यम से दिखाना पड़ता है जैसे मालीजी एक से common situation है कुछ ना कुछ common elements है इस दोरान आप उनी elements को बार-बार repeat करने के बजाए एक ऐसे जगा पर लिख देते हैं जो कि पहले sets को भी denote करेगा represent करेगा दूसरे को भी तीसरे को भी और उस पूरे group या पूरी surrounding को भी मतलब अगर हमें sets को केवल दिखाना है तो हमें circle का यूज करना होता है बट ये सारे के सारे circle रखे किसके अंदर जाते हैं किसे rectangle के अंतर रखे जाते हैं जो की universal set को represent करने का काम करता है एक example के माद्धिम से हम bend diagram के approach को समझते हैं कि किस प्रकार से यह बड़ी सी बड़ी criticality को remove करने में helpful होता है सपोच करी मैंने एक छोटा सा example लिया मालीजे मैंने लिखा a, a के पास यहाँ पर सपोच करी a, b, c, d इस प्रकार से e, yep मालीजे g तक भी है इस तरह के कुछ elements इसके पास है इसको देखने के दौरान जब मैंने bend diagram की planning करी तो bend diagram में आप देखी किस प्रकार से हम इसको represent कर सकते हैं ध्यान देजिएगा सभी लोग हमने सबसे पहले यहाँ पर rectangle बनाया जैसा मैंने आप से कहा था rectangle किसको hold करेगा universal को hold करेगा इसलिए सबसे पहले u लगा दिया अब मैंने अनुबो किया कि दो sets मेरे पास हैं और मेरा जो यहाँ पर objective है कि इन जो elements जो बार बार repeat किये गए हैं उनको मैं एक ही बार लिखूंगा वह a के लिए भी काम करेंगे बी के लिए भी काम करेंगे तो सबसे पहले मैं करेंगा मतलब यह common elements के लिए यहाँ पर लिखा जाएगा इसकी बात अगर हम करें तो हम यह only a के लिए होगा मतलब ओ elements होंगे जो केवल a में रहते होंगे यहाँ पर अगर जो elements आएंगे केवल b के elements आएंगे only b और जो इधर के region में बागी rectangle में कहीं भी लिखे जाएंगे और लिखा जाएगा not in a not a and b ना तो a में रहेंगे ना तो b में रहेंगे क्यों universal के part रहेंगे अब सबसे पहले मैंने common ढूड़ा तो common की बात अगर हम लोग करें तो यहाँ पर देख रहे हैं कि b common है c common है तो b और c को हमें उठा के बीच में रख दिया अब इसका b c गया है जी और हम लोग कहीं पर present कर दें तो यह पूरा combination त्यार हो गया इस combination में अगर हमें a b c d या हम a के elements की बात करेंगे हम इतना पूरा ले लेंगे इसको गयाप कर देंगे अगर हम b के elements की बात करेंगे तो इतना पूरा ले लेंगे इसको गयाप कर देंगे इस प्रकार से अग मुझे उन common elements को लेना हो जो कि AB और AB में दोनों में हो हम लोग इसको ले लेंगे इधर का रीजन और उधर का रीजन गयाप कर देंगे एक और example की मदद से इस पूरे process को हम समझेंगे जैसे मैंने माली जी यूनिवर्सल ले रखा है A ले रखा है B ले रखा है C ले रखा है इस पूरे को ही represent करा जाएगा अगर bend diagram में हम bend diagram की planning देखी उसी प्रकार से करेंगे जैसे अभी मैंने आपको समझाया था हम यहाँ पर भी एक rectangle generate करेंगे सबसे पहले उस rectangle के बारे में बताएंगे कि इसके पास एक से लेकर दस्तक के सभी elements होंगे जो कि अलग-अलग sets में बटे हुए हैं ऐसे समुच्चों में हैं जिस पे हम देख रहे हैं कि कुछ elements ऐसे हैं जो तीनों में हैं कुछ elements केवल दो में हैं मतलब चाहे OAB में हो चाहे BC में हो चाहे AC में हो तो मैंने इसकी planning कुछ इस प्रकार से कर दी यह देखे बनाने का process इस तरह के कभी भी combinations को अगर हम देखे हैं या फेस करें तो अब आप ध्यान दीजिए यह set A है यह set B है और यह set C है सवर प्रत्रम हम उस elements का चुनाओ करेंगे selection करेंगे जो की प्रतेक में है जैसे मैंने देखा 2 सब में है तो 2 को उठा के मैंने यहां रख दिया अब मैं यहाँ पर notice करूँगा उन elements को जो की केवल A और B में है अगर हम A और B की बात करें तो 4 को मैं देख रहा हूँ जो A और B में ही केवल है बाकि इसके पास 7, 8, 9 है इसके पास 1, 6, 9 है 2, 4 का काम खतम हो रहा है तो मतलब मैंने notice किया यहाँ पर मैं 4 लिख सकता हूँ अब हम A के साथ क्या ऐसे elements भी देख रहा है जो केवल C में है यहाँ पर 6 है यहाँ भी 6 है तो मैं उस element को यहाँ लिख देता हूँ जो केवल A और C में है क्या कुछ ऐसे भी है जो केवल B और C में है मैंने इस चीज़ को जब notice किया तो मैं देख रहा हूँ यहाँ 7 है यहाँ 7 है तो मैंने उठा के यहाँ पर 7 भी रख दिया अब हम चलते है elements को बाकी दिखाने के लिए अब only का number आता है जैसे अगर A की बात किया जाए तो उसके पास कुल 5 elements थे आप अनुभो कर रहे है नोटिस कर रहे है 5 में 3 खतम हो चुके है 2, 4, 6 आपके cover हो चुके है 2, 4, 6 कबर है तो 1 और 9 इसका बचा हुआ है इसी तरह से इसकी बात अगर किया जाए तो 2, 4, 7 फिनिस हो चुका है B का तो बचा कोने 8 बच रहा है 10 बच रहा है इसी तरह से इसकी बात अगर हम करें तो 2, 6, 7 ओवर हो चुका है तो बचा कोने 5 बच रहा है अभी अगर मैं notice करूँ तो 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ओवर हो चुका है केवल A के इलिमेंट बच रहा है 3 जो कि not in A, B, C मतलब ना तो A में है ना B में है ना C में है अब आपको अगर मैं explain करके बताऊँ तो आप इतना समझ गये होंगे यह region Y है जो कि केवल A में लाई करता है केवल A के पास रहता है यह region Y है जो कि A and B में रहता है मतलब A और B में रहता है यह region Y है जो कि only in C only in C मतलब केवल C में रहता है यह region Y है जो कि A and C में रहता है A and C में रहता है इसकी बात अगर हम लोग करें यहां पर तो यह B and C में रहता है B and C के elements है यह आप देख पा रहे हैं कि only B है जबकि अगर हम इसकी बात करें तो यह A, B and C में है अब आपने एक चीज नोटिस किया यह diagram किसी को दिखाने पर इसकी comparison में वह जल्दी से चीजों को trace कर पाएगा, समझ पाएगा जो objective है bend diagram का कि criticality जो थी यहाँ पर confusion थे जो इतने सब कुछ लिखे हुए थे उसको इसने remove कर दिया, खतम कर दिया तो यहाँ खतम करने के बाद यह system हमारे सामने bend diagram का आ रहा है जो कि आपकी इस problem को दूर कर रहा है अब यहाँ use किया जाएगा आगे चल करके, different different operations में sets के representation में problem को solve करने के दौरान आप इसका बहुत ज़्यादा utilization करेंगे यूज करेंगे I hope यह clear हुआ होगा कि कैसे bend diagram develop किया जाता है अब मैं आगे बढ़ूँगा देखिए, आज के this lecture के बाद दिम से मैं आपको approach clear करते जा रहा हूँ जिसको हम लोग subset and proper subset This is the most important part in the set theory कि subset क्या है और proper subset क्या है मैंने इसका discussion अभी थोड़ी दिर पहले आप से किया था तब जब हम लोग क्या पढ़ रहे थे equal and equivalent पढ़ रहे थे equal की definition भी subset से explain की जाती है मैं आपको सबसे पहले subset बताता हूँ कि subset क्या है तो subset की definition को पहले समझेए अगर मैं consider करूँ एक set, दो set मैंने consider किया consider any two sets अगर मैंने दो sets लिए A and B अगर मालीजे मैंने दो sets लिया A और B मैंने notice किया, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ if each elements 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 of A also in B also in B कहने करतु हूँ यह प्रतेक अवयव A के B में भी हैं मतलब A के सारे अवयव अगर B में भी हैं तो A subset है B का A symbol होता है subset का यह subset है B का मतलब right now A is the subset of B और इसी समय मैं कह सकता हूँ कि B is the B is the superset B is the superset आप A B A का superset है जैसे दो लोग हैं दो में एक इस type का relation है कि जो काम पहला बिक्ती कर सकता है वह सारा काम दूसरा कर सकता है साथ-साथ दूसरा कुछ अन्य काम भी कर सकता है मतलब A अगर पहला elements है पहला set है B दूसरा set है तो हम यहाँ पर कह सकते हैं इस condition के हिसाब से A के पास जितनी authority या जितने भी working ability है वह सारी working ability और authority B के पास भी है B के पास कुछ अत्रिक्त भी है यह है या नहीं यह अलग चीज है लेकिन A के सारे aware अगर B में है तो जितनी सकती A के पास है उसारी की सारी सकती अगर B के पास है तो A subset हुआ B का जैसे अगर आप example लें एक college की बात अगर हम करें तो principal and teacher teacher is the subset of principal directly हम लोग ऐसे कह सकते हैं हम इस तरह से इसको बहुत ज़्यादा हम इसे discussion का point नहीं लेना चाहते हैं बस क्यों समझाने के मुद्दे से आपको बता रहें जैसे अपने country की बात करें तो आप देखने एक center central government govern each all of the states in the country तो इस जितने भी अलग-अलग states है you can say they are all the subset of central government वो सब के सब central government के क्या है? subset है जबकि central government is the superset B में हैं तो A subset है B का B superset है A का example के तोर पर मैं आपको समझाता हूँ मालीजे मैंने लिखा A set A, A के पास है मालीजे A, B, C A set दूसरा B है उसके पास suppose करी A, B, C, D, E है अब मैंने देखा कि A के सारे elements B में हैं इसलिए A is the subset आप B अब यहां पर मैं कह सकता हूँ A, B का subset है subset का actual symbol यहां पर क्या होता है यह हवाला होता है यह equality को दिखाने के लिए होता है मतलब वहां उससे कम है यह उसके बराबर है मतलब उसका सब कुछ अगले के पास है तभी वह subset है यह subset की definition और का process होता है जो मैंने आपको समझाया एक दूसरा सब्द लिखा है proper subset अब एक तो होता है जैसे आप ऐसे समझिए एक तो होता है डाक्टर और एक होता है particular for any special condition जैसे आप सुनते होंगे सहर के बड़े-बड़े डाक्टर होते हैं कोई neurologist है कोई psychiatric है कोई bone specialist है कोई cardiologist है अलग-अलग प्रकार के होते हैं वो केवल एक ही particular रोग को देखते हैं जैसे अगर आप उनके पास किसी bone specialist के पास hurt की problem लेके जाएंगे तो नहीं देखेंगे वो कहेगा हमको नहीं पता है इसके बारे में आप किसी cardiologist के पास जाएए तो वो particular किसी एक ही रोग को देखते हैं लेकिन कुछ ऐसे डाक्टर होते हैं आपने देखा होगा अनुभो किया होगा जिनके पास हर रोग का मर्ज होता है आप उनके पास कभी जाएएगा तो चाहे आपको जो है जो कुछ भी हुआ है उसका इलाज उकर देते हैं तो इस्पेसिलिस्ट नहीं होते हैं किसी चीज में अगर आप किसी एक teacher से सोचिए कि उस सारे subjects आपको history भी पढ़ा दे Hindi भी पढ़ा दे, math भी पढ़ा दे तो उस्पेसिलिस्ट नहीं है किसी एक चीज में इसलिए उस सारे पढ़ा लेता है आप इसको समझने कोशिस करिएगा तो यहाँ पर इस्पेसिलिस्ट की बात होती है मतलब वहाँ जैसे अगर हमने यहाँ पर अगर लिखा है subset तो subset का मतलब उसके elements उसमें हो सकते हैं साथ साथ दोनों बराबर भी हो सकते हैं तो दो definition इसकी बन कर आती है कि A, B का subset भी है और A, B के बराबर भी हो सकता है subset होने के साथ साथ बराबर भी हो सकता है लेकिन अगर हम केवल subset की बात करें तो नीचे का symbol हटाना पड़ेगा इसलिए मैं आपको समझाओंगा about the proper subset तो आपको सारी बाते समझ में आएगी proper subset के साथ भी आप देख रहे हैं subset सब्द जुड़ा हुआ है अर्थात वह subset तो है जैसे हमने कहा A is the proper subset of B ध्यान देना यह जो symbol है वह proper subset का है अर्थात इंदी में इसको कुचित उप समुच्चे कह सकते हैं यह proper subset है जैसे अगर मा लिजिए मैंने 2 set लिया एक लिया A 1, 2, 3 एक दूसरा लिखा मैंने B मैंने कहा कि 1, 2, 3 अब आप सोचो A subset है B का? Yes है B भी तो subset है A का अगर ऐसा है B भी subset है A का A भी subset है B का इस definition को आप कह सकते हैं कि A equal है B के मतलब A और B आपस में बरावर हैं जब मैंने equal set बताया था तो उसकी एक definition यह भी हो सकती है कि दोनों set एक दूसरे के subset हो तो दोनों set equal अर्था समान समुच्चे कहलाते हैं अब आपने देखा इस दौरान अगर हम इसकी बात करें A subset है B का यह B भी subset है A का अर्थात A दोनों subset तो हैं बट प्रापर नहीं है प्रापर नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि इनके पास दो definition अर्थात या दो nature को face करते हैं दो nature से belong करते हैं अगर एक केवल subset होते केवल subset होते तो equal नहीं होते तो उनको हम subset तो कह सकते थे साथ साथ जरूत पढ़ने पर प्रापर भी कह सकते थे एक्जामपल के तौर पर जैसे माली जी मेरे पास है A, B, C मेरे पास A, B, C यहाँ पर अगर सपोच करिए आपके पास A, B, C, D, E अब इस दोरान अगर मैं कहूँ कि A is the subset आप भी तो आप accept करिए यस है आपसे मैं कहूँ A is the proper subset आप भी आपके दिए बिल्कुल है क्योंकि A के सारे element B में है और A is not equal to B A, B के बराबर नहीं है याद रखिएगा A subset तो रहे B के बट A, B के बराबर ना रहे तब जाकर के हम कह सकते हैं कि वह set दूसरे set का proper subset है अन्य था subset तो सब हो सकते हैं लेकिन proper subset होना एक अलग condition है आप इसको समझिएगा proper में भी subset सब्द जुड़ा हुआ है उप समुच्चे जुड़ा हुआ है लेकिन वह केवल उप समुच्चे रहेगा equal नहीं रहेगा example के तोर पर एक और में लेता हूँ मैंने कहा एक set है A इसके पास है 1, 2, 3, 4, 5 अब दूसरा भी एक set है B इसके पास है 2, 3, 1, 4, 5 मैंने आड़र थोड़ा सा बदला है अब मैं कहूँ कि A is the subset of B आपके दो yes, बिल्कुल है आपसे मैं फोच्चों कि B is the subset of A आपके होगे सर yes क्योंकि A के सारे elements B में है B के सारे elements A में है मैं कहा दो A is the proper subset of B आपको होगे सर नहीं है क्योंकि A के elements B में तो है बट A B के बराबर भी है दो definition काम कर रहे है इसलिए है proper subset नहीं है B is the proper subset आप है आपके दोसर बिल्कुल नहीं हो सकता है क्योंकि B के सारे elements भी अगर A में हैं तो चलो ठीक है लेकिन B भी बराबर है कि इसलिए हैं दोनों proper subset को फेस फालो नहीं कर सकते हैं proper subset की condition में नहीं आते हैं दूसरी definition देखिए दूसरा example मैंने कहा A is equal to 1,2,3,4 और दूसरा है मेरे पास B 1,2,3,4,5 अब मैं कहा दू कि A is the subset आप B आपको होगे सर बिल्कुल Yes मैंने कहा A is the proper subset आप B तो आपके एदोसर Yes proper भी है A, B का proper है A, B के क्योंकि बराबर नहीं है A is not equal to B इसलिए मैंने कहा या subset तो है साथ-साथ इसके पास एक और definition हो सकती है proper भी है मतलब उचित समुच्चे भी है उचित उप समुच्चे भी है इस सीच को याद रखिएगा आपको समझ में आना चाहिए अर्थात आपको या ध्यान में रखना है कि equality का chance ना बन पाए तब ही वह आपका proper subset है बढ़ते हैं इस चीच को समझ में आया होगा आप लोगोंने समझा होगा अब यहाँ पर जो अगली definition यहाँ पर बन कर आती है ओ आती है power set की power set एक बहुत special condition होता है set theory का इसको भी हम लोग अगर यहाँ से समझ कर चलेंगे तो सबसे अच्छी situation में रहेंगे अब आप देखिए क्या होता है power set मैंने एक definition लिखा the power set ध्यान दीजेगा the power set of any set a is denoted by इसको हम प्रदर्शित कैसे करते हैं ध्यान दीजेगा denoted by P of a P of a P of a क्या होगा पता है that is the set of set of each possible each possible subset subset आप set a मतलब जो set हमको a दिया गया है उस set a के उस set a के जितने possible subset हो सकते हैं उन सभी subset का set होगा मतलब ऐसे समझिए यह नाम power है तो सही में अपनी power या strength को दिखाने की बात कर रहा है कोई एक general set लीजिए उस set से लेकर आप कितने नए नए set बना सकते हैं उसको power set के आते हैं जैसे मालीज एक class है class में 10 बच्चे है 10 बच्चों की एक class एक proper class है अब हमने क्या किया कि 10 में से एक को उठा के एक दूसरी class में बैठा दी एक नई class बन गई दो को उठा के कहीं बैठा दिया एक और नई class बन गई तीन को उठा के कहीं बैठा दिया एक नई class बन गई नौ को उठा के कहीं बैठा दिया एक नई class बन गई उन 10 बच्चों की मदद से आप ऐसी कितनी कच्चाएं बना सकते हैं क्योंकि ओ सारे के सारे आप ही के तो पार्ट हैं, यहीं से तो निकल कर गए हैं, जैसे माली जी एक पूरे institution में 10 classroom बने हैं, अब 10 classroom में में अलग-अलग बच्चे बैटके पढ़ रहे हैं, हमने क्या किया, इन सभी 10 को उठा कर एक जगा पर एक दिन shift कर दिया, हम ऐसे कह सकते ह हैं कि अगर हम अभी अलग-अलग कच्चाओं में खड़े हैं, तो अलग-अलग set हैं, बाहर जब हम खड़े होंगे तो कहेंगे, मेरा पूरा group है, जिसमें 10 कच्चाएं चलती हैं, अब इस 10 कच्चाओं का जो group है फला institution के नाम पर है, उस institution के सब के सब subset हैं, आप ऐसे समझ इसके लिए सबसे पहला काम मुझे करना पड़ेगा, कि किसी set के अंतरगत कितने total subset हो सकते हैं, या decide करें, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, आप लोग अपनी copy में लिखिएगा, number up, number up, subset, opposite, is equal to 2 की power in, हमेशा किसी भी set के अंदर कितने subset हो सकते हैं, इसके लिए इस फार् और यन पर dependent होगा, जहाँ पर यन क्या होगा, number up elements in the set, number up elements in the set, मतलब उस set में कुल कितने aware हैं, उसको हम 2 की power पर apply कर दें, तो जो numbering होगी, वही number up subset होगा, अब उन सभी subsets को आप design करिए और एक set पर उठा के रख दीजिए, तो उसी को हम power set के हैंग, example के तोर पर मैं आपक को दिखाता हूँ, अभी समझ में आ जाएगा, माली जे मैंने एक set लिया a, जिसके पास elements अपोच करी 1 and 2 है, कितने elements हैं, दो, मुझे से कहा गए exam में find pf a, आप pf a बताइए क्या होगा, power set पूच रहा है, इसके लिए सबसे पहला काम मैंने number up subset find किया, number up subset find किया, तो number up subset हो subset बनेंगे, चार subset के साथ साथ मैं एक और condition नहीं पर आपको बता दूँ, उसको भी आप अपनी copy में लिख लीजिएगा, फाई, फाई मतलब null set, is the subset up, is the subset up every set, हर set का subset होता है, मतलब किसी भी समुच्चे का जो फाई होगा, वह जरूर भाग होगा, वह दिखता नहीं है, ल मतलब कोई भी set आपको दिया गया है, तो फाई उसका एक उप समुच्चे जरूर होता है, अब मैंने कहा कि यह जो set दिया गया है, इसके हमको PFA अर्थात इसकी power हमें पता करनी है, पावर पता करने के लिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे PFA, अब हम इसके लिए set बनाने जा रहे हैं, set में हम अलग अलग जितने possible इसके subset हो सकते हैं, इन से मिला करके उनकी बात हम total यहाँ पर करेंगे, अर्थात हम किसी एक ऐसे set को बना सकते हैं, जिसमें 1, 2 हो, अर्थात दो elements हो, किसी ऐसे set को भी बना सकते हैं, जिसमें 1, 2, 3 हो, अर्थात 3 elements भी हो, कुल इसक के पास अगर दो elements थे, इनकी मदस, जिसे अगर हम एक set बना देखिए, वो तब उसमें एक रख दिया, अब आप बताईए, यहाँ पर हम कोई ऐसा भी बना सकते थे, यहाँ पर three तो है नहीं न, तो छोड़िये, one के लिए हम बना सकते थे, two के लिए हम बना सकते थे, अर्था elements को लेके बनाया, तो एक set देखिए, one आया, एक set जिसके पास केवले एक element two है, देखिए, ए भी एक नया set है, और द्याल आप पार्ट आपके, उसी के तो पार्ट है न, ज्यान दीजी, उसी के पार्ट है, एक तीसरा set बनेगा, जो कि one, two, और one, two, केवल दो ही element है, अब ए मैं कह दू कि one is the subset of a, मैं कह दू यहाँ पर two is the subset of a, और मैं कह दू यहाँ पर one, two is the subset of a, कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं, मतलब ए जितने भी चारों मैंने लिए, इस सब के सब a के subset थे, क्या और possible ऐसे हो सकते हैं, नहीं, कुल चार ही बनकर आएंगे तब, जब a के पास केवल दो elements हैं, यहाँ पर एक नई बात मैंने आपको बताई, कि phi सभी का proper subset है, इस बात को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, फाई सभी का subset जरूर रहता है, इस बात को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, अब एक ध्यान दीजेगा, एक और example मैं ऐसे लेता हू Suppose करिए एक दूसरा set है मेरे पास, जिसके पास है A, B और C, तीन elements total है, मुझसे कहा गए exam में, find PFA, आप PFA पता करिए, अब हम सबसे पहले क्या करेंगे, number of subset बताएंगे, number of subset, number of subset क्या हो जाएगा, 2 की power 3, अर्थाद 8 होगा, full 8 है यहाँ पर set बनेंगे, subset बनेंगे, पहला मैंने कहा तब PFA ही ही होगा, अब आप एक एक elements पहले लेकर set बनाईए, देखिए, A लिया मैंने, B लिया मैंने, A लिया मैंने, C लिया मैंने, 4 बन गए total, अब दो दो लेके बनाईए, दो लेके बनाने के दौरान जैसे पहले को उठाईए, उसको fix करके बाकि जितने pair हो उसको बना लीजी, A के साथ B बनेगा, A के साथ C बनेगा, चलिए A का काम हो गया, अब B से शुरू करी A को छोड़ दीजिए, B के साथ C बनेगा आगे तो जा नहीं रहा है ना, बस छोड़ दीजिए अब B से मतलब double की pairing खतम हो चुकी है, अब हम 3 के elements, मतलब पहले 0 length फिर 1-1 length, फिर 2-2 की length, अब फाइनली maximum length maximum length A, B, C यह भी तो subset होगा, अब total अगर मैं count कर दूँ, तो जितने number आप subsets मैंने यहाँ पर बताये थे उतने ही set बन करा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, खुल 8 set बन करा, तो क्या समझा आपने, कि 5 को include करके total 2 की power yen हम लोग subset किसी भी set के बना सकते हैं अगर ऐसे प्रस्निक्जाम में पूछे जाते तो आप number आप subset बता सकते हैं साथ-साथ उन subsets को design कर सकते हैं यह कि यहीं पर नया सब्द हम आपको और बता दे number आप proper subset अब आप ध्यान दीजेगा number आप proper subset अब proper subset में आप जानते हैं उस set को हम subset नहीं कह सकते हैं जो equal है जैसे अभी हम subset की बात कर रहे थे तो मैं अंतिम में उनकी maximum length से भी set बनाता था जैसे अभी पिछले में हमने 1, 2, 3 लेके बनाया पिछले में उसके पहले AB को लेके बनाया तो जो maximum length को लेकर बनाया जाता हुआ actually दिये गए set के ही बराबर होता है और proper कभी बराबर को hold करता नहीं है इसलिए इसके पास number आप proper subset तो की power यन तो होगा बट उसमें से एक घट कर आएगा जैसे अभी example में जो भी थे suppose करी यही था अब मालीजे मैं इसमें कहता कि आपको proper subset क्या होंगे कौन कौन से होंगे तो proper subset की अगर हम बात करें तो proper subset कौन कौन से होंगे यही छोड़कर बाकी सब होंगे अर्था 2 की power 3 minus 1 मतलब 8 में से 1 निकलेगा तो 7 होंगे आप काउन कर लिजिए इसके पहले वाले की बात करें अगर हम यहाँ पर proper subset आप से कहते हैं तो proper subset इसको छोड़कर अर्था 2 की power 2 minus 1 means 3 हो जाता proper subset इसलिए कभी अगर proper subset कूचे तो उसको भी हम लोग यहाँ पर naming कर सकते हैं total number आप subset कूचे तो उसको भी हम कर सकते हैं और उसको हम explain भी कर सकते हैं तिया बात आई होप आप लोग को समझ में आ गई होगी अब मैं आगे बढ़ता हूँ आगे बढ़ेंगे तो हम लोग यहाँ पर कुछ और बातें यहाँ पर discuss करेंगे जिसमें हम आपके सामने आज कुछ इस सीच को भी सोच रहें कि यहाँ पर इतना हम cover at least करा दे जिसमें हम operation आपसेट्स आपको बताएंगे operation में जिसे जनरल mathematics में नंबर के उपर जोडगटा और गुड़ा भाग इस प्रकार की प्रक्रियाएं फालो किराई जाती है वैसे यहाँ पर union कराया जाता है intersection कराया जाता है difference कराया जाता है complementation कराया जाता है इसके बाद मैंने लिखा है complementation के बाद Cartesian product भी होता है इस सब general operations होते हैं इन operations को मैं एक एक करके आपको समझाता हूँ ध्यान से आप लोग समझने की कोशिस करिए सबसे पहले मैंने लिया union offsets ध्यान देना union offsets union का मतलब क्या है थोड़ा सा समझने की कोशिस करिए इसको संग समुच्चे generally कहते हैं दो समुच्चेों के बीच का एक ऐसा समुच्चे मतलब दो हमारे पास जैसे आप general बात करें numbers की मैंने का एक number मेरे पास A है जो की 2 है एक B है जो की 3 है अगर मैं कहा दू क्या होगा A प्लस B तो आपको कहोगे सर्द C होगा और C कमान 2 प्लस 3 मिन्स 5 होगा मतलब एक सेट A था एक सेट A था एक सेट A नया बनकर आया जो की इन दोनों के जोड के बराबर है अर्थात अगर मुझे 2 समुच्चे दिये गए हैं उन दोनों समुच्चे के बीच अगर मैं संग समुच्चे स्टैबलिस करूँ अर्थात union फाइन करूँ एक नया समुच्चे भी मेरे सामने बनकर आएगा इसको denote हम कैसे करते हैं हमने कहा consider ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग consider any two sets अगर मैंने दो set लिए suppose करिए A and B A and B union between A and B union of A and B is denoted by ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग को इस सारी बाते समझ में आएगी denoted by यह देखे, symbol है A union B A symbol है union का इसको हम कह सकते हैं A और B और मतलब क्या होता है? अथवा A अथवा B भी कह सकते हैं इसके definition समझ यह definition होगी X is such that X X belongs to A R X belongs to B A होगी technical definition जो theory के मादम से समझ पा रहे हैं मतलब इस technical terms के statement के मादम समझ में आ रहे हैं यह हम इसको कह सकते हैं कि set up those elements set up those elements which are which are either in A R in B in B R in both मतलब हमें एक इसा नया समुच्चे बनाएंगे जिसके पास elements या तो A के होंगे या तो B के होंगे या तो दोनों के होंगे example के तौर पर मैं इसका proper example लेके समझाऊंगा तो proper चीजे समझ में आएगी मेरे कहने कर्थ था कि हम एक ऐसा नया समुच्चे बनाएंगे दो समुच्चे की help से कि उसके पास पहले के भी सारे elements आएंगे दूसरे के भी सारे elements आएंगे और दोनों में अगर कुछ कामन है तो भी आएंगे without any repetition इसको हम कहते A, R, B A, R, B ये अथोवा B का एक proper system है अथोवा को समझने का process मैं आपको समझाता हूँ उसको आप लोग समझे अथोवा मतलब R को समझाने के लिए एक मैं थोड़ा सा SIX system आपको बताता हूँ जैसे आप लोग ध्यान दीजिएगा तो आपको यह सारी बाते समझ में आएगी जैसे आपने देखा होगा एक reservation जब हम railway reservation की बात करें जैसे माली जी railway ने एक condition लगाई कि हम उसको reservation देंगे जो ब्यक्ती या तो senior citizen हो या तो handicapped हो अब माली जी एक ब्यक्ती senior citizen है और एक ब्यक्ती माली जी handicapped है अब उसके पास कुछ candidate से लग जा रहे है सपोच करिए यहाँ पर उसके यहाँ एक check लगा हुआ है वह check करता है कि अगर कोई भी ब्यक्ती senior citizen हो या handicapped हो तो आप उसको reservation allow कर दीजे एक आदमी गया सपोच करिए वह senior citizen था लेकिन handicapped नहीं था उसको reservation मिलेगा? यस मिल जाएगा एक दूसरा गया जो कि senior citizen नहीं है लेकिन handicapped है उसको भी reservation मिल गया एक ऐसा बेखती गया जो senior citizen भी है handicapped भी है उसको भी reservation मिल गया एक ऐसा बेखती गया जो ना तो senior citizen है ना तो handicapped है उसको कभी reservation नहीं मिलेगा मेरे कहने कर थे हाँ पर यह था कि अगर वह केवल A में लाई कर रहा है B में नहीं है तब भी उसको एकसेप्ट करेंगे वह केवल B में लाई कर रहा है A में नहीं है तब भी उसको एकसेप्ट करेंगे अगर वह A और B दोनों में लाई कर रहा है तब भी उसको एकसेप्ट करेंगे either this case अगर वाद दोनों में नहीं है तो भाई कोई चांसी नहीं बनता उसको लेने का जो मैं यहाँ पर बता रहा था आपको मैं union बता रहा था मैंने का उन समुख्यों उन ओयों को समुख्ये के लिए जायेगा जो या तो पहले में है या तो दूसरे में हैं तो B में है, अथवा का मतलब ही होता है, अथवा का मतलब ही होता है, कि स्कूल में जैसे कॉलेज में सरी स्कूल में, टीचर ने बच्चे से कहा स्कूल में आना, तो पेन लेके आना, या पेंसिल लेके आना तो बच्चा चाहे पेन लेके जाए तो भी allowed class में, pencil लेके गया तो भी allowed class में, pen pencil दोनों लेके गया, तो भी allowed है class में लेकिन ना तो pen लेके गया, ना pencil लेके गया, तो allowed नहीं है class में यही process यहाँ पड़ था, जिसको हम समझ कर चलेंगे, तो आपको यह बाते में समझा पाऊ देखिए ध्यान से, example के तोर पर मैंने कहा, एक set A है जिसके पास A है, B है C है, D है, E है एक दूसरा set है B, suppose करिए जिसके पास मा लिजे, A है C है, E है F है, G है, H है अब मैंने क्या किया, अगर हम A union B बना रहे हैं तो हम जो A में हैं, उनको लेंगे only, जो B में हैं, उनको लेंगे only, और जो दोनों में हैं, उनको जैसे A में देखिए, दोनों में है ले लिया, एक ही बार लिखा जाएगा B, केवल A में हैं, लिख दिया C, दोनों में हैं, लिख दिया D, केवल A में हैं, तब भी लिख दिया E दोनों में है लिख दिया एक बार यप केवल B में था जी यच इसको उठा दिया यह जो combination बना वह combination उन आवयों को hold कर रहा है जो A में है केवल B में है केवल या दोनों में है उनको हम A union B के अंतरगर लाके दिखा सकते हैं अब हम आपको एक चीज़ और बताएंगे union पर ही union on band diagram हम अगर दो समुच्चेओं का union कर रहे हैं वो भी किसकी help से band diagram कि उसको हम कैसे represent कर पाएंगे यहाँ पर जो दो समुच्चे हमको मिलेंगे उनकी तीन कटेगरी बन कर आएगी पहली कटेगरी ध्यान दीजिएगा when there are there are some elements elements are common in both common in both अगर ऐसे दो समुच्चे हमें मिलें जैसे माली जी a मिला, b मिला जब कुछ elements दोनों में common हैं, एक पहली कटेगरी बन कर आएगी सामने, दूसरी कटेगरी देखी ध्यान से क्या बन कर आएगी, मतलब हमें दो ऐसे समुच्चे मिलेंगे, जिनका हमसे union करने को कहा जाएगा, जब उनके बीच कुछ common हो when there are no elements elements are common in both, कभी-कभी ऐसे भी दो मिलेंगे जब उनके बीच कुछ common ही ना हो तीसरी कटेगरी मिलेगी when when one set is subset of other माली जे एक set दूसरे का क्या हो? उप समुच्चे हो तीन प्रकार की स्थिती से हमको अलग-अलग यहाँ पर set दिये जाएंगे जिनका हमको union करने को कहा जा सकता है तो मैं एक-एक करके आपको समझाता हूँ आप लोग थोड़ा अच्छे से समझने की कोसिस करिएगा मैंने का हम ऐसे दो समुच्चे ले रहे हैं जिनके बीच कुछ ना कुछ कामन है तो एक set मेरा A रहेगा दूसरा set मेरा A रहेगा ये दोनों किसी rectangle अर्थात यूनिवर्सल के अंतर गत रहेंगे अगर मुझे यहाँ पर union find करना है यूनियन यहाँ पर दिखी क्या होगा भाई कामन रहेगा तिहां ही structure जरूर बनेगा आपको पहले से बताया गया है इस समय हम उसको भी लेंगे जो केवल A में है इस समय हम उसको भी लेंगे जो केवल B में है इस समय हम उसको भी लेंगे जो दोनों में है अर्थात जो केवल A में है ओ भी जाएगा जो केवल B में है ओ भी जाएगा और जो दोनों में है ओ भी जाएगा जैसे अभी example हमने जो लिया suppose करी हम एक set के अंदर कुछ ले रहे हैं तूसरे set के अंदर के कुछ ले रहे हैं हमको पता है जो कामन है यहां रखे जाएंगे जो केवल A में हैं यहां रखे जाएंगे जो केवल B में यहां रखे जाएंगे अगर आपने उन दोनों sets को ऐसे present कर दिया इस तरह से structure पर जितने elements आएंग उठा कर रख लिए वही आपका union हो जाएगा इस सब लिए जाएंगे जितने भी छायंकित भाग में बन कर आ रहे हैं जब अगर उनके बीच कुछ common support करिये नहीं है तो उनको present कैसे मैं करूँगा ध्यान दीजे मैं A को एकदम अलग बनाओंगा B को एकदम अलग बनाओंगा इस दोरान यह जो पूरा A रहेगा वह भी आपका आएगा union में और जो पूरा B रहेगा वह भी आपका union में ही आएगा अर्थात हम इसको A union भी डारेक्टली हम दोनों के elements को बिना किसी repetition के बिना किसी changes के हम उठाके रख देंगे तो वही हमारा union कहलाएगा तीसरा मैंने जब कहा कि एक set सपोज कर ये दूसरे का subset है मैंने कहा let A is the subset of B अब इस दोरान देखिए presentation कैसे होगा अगर मा लिजे A B का subset है तो आपको अच्छे से पता है B superset होगा इसी B के अंदर ही कहीं A होगा अर्थात क्यों ऐसा होगा क्योंकि पूरा का पूरा A B में मिलता है A के सारे elements B में हैं तभी तो A subset है B का इस समय में अगर आप से union कहूंगा तो पूरा A तो रहेगा ही जो आले डी B में है अर्थात मैं कह सकता हूँ इस दवरान A union B जो होगा वो superset अर्थात B के बराबर होगा A union B वो superset B के बराबर होगा यहीं पर अगर B subset होता A का तभी तिस दोरान A union B जो होगा वह आपका simply ली एक के बराबर अर्था सूपर सेट एक के बराबर हो जाता इस चीज़ को हम फीगर पे प्रिजंड करके अलग-अलग करके समझ सकते हैं I hope यह चीज के लिए हुआ होगा कि कैसे अगर हम लोग दो सेट्स को फीगर पर प्लाट करेंगे और यूनियन ढूंडेंगे तो जितना मैंने सैड़िट बता इन तीन के अलावा और कोई सिच्वेशन जनरेट नहीं होगी दो सेट्स के बीच में यह तीन परिस्थितियां आपको फेस करने को मिलेगी इन तीन परिस्थितियों को अगर हम अच्छे समझ लिए यूनियन निकालने में वो भी सेट्स बेन डाइग्राम की हल्प से हमें कभी प्रॉग्लम नहीं होगी आई हो भी अच्छी स्क्लियर हुई होगी समझ में आया होगा दूसरी चीज इंटरसेक्शन आप टू सेट्स इंटरसेक्शन आप सेट्स हमने इसमें भी आपको ड oppress in देने की कोशिस करी आप समझिएगा हमने का consider any pair आप sets A and B मैंने यहाँ पर फिर से दो sets लिए A और B मैंने दो set A और B लिया देन इंटरसेक्शन बिट्बिइन A और B denoted by, देखिए ध्यान से मैं लिखूँगा यहाँ पर now intersection between A and B is denoted by ध्यान दीजेगा, is denoted by A intersection B, देखिए कैसे denote करेंगे, कुछ यहाँ symbol होता है अब positive लिख दिया जाता है, उल्टा यहाँ intersection का symbol है यहाँ intersection का symbol है इसके definition में देखिए लिख रहा हूँ, यहाँ पर X is such that X X belongs to A यहाँ पर जो सब्द पिछले में union में और लिखा गया था, यहाँ पर मैं लिखूँगा and X belongs to B इसको हम यहाँ पर लिख सकते हैं A and B, अगर हम intersection लिख रहे हैं, उसको and भी कह सकते and मतलब compulsory situation जिसे हम अभी और में flexibility दिये थे बच्चे को, जो स्कूल में आया था उससे मैंने कहा, तुम चाहे pencil लेके आना, चाहे pen लेके आना चाहे दोनों लेके आना, कोई फरक ने, स्कूल में allowed हो, बट अगर हम उसको कहा दे नहीं तुम dress में आना और bag लेके आना, तभी आना अब वो dress और bag दोनों लेके आएगा तभी स्कूल में आएगा, केवल dress पहन के आए, not allowed, केवल bag लेके आए, not allowed दोनों नहीं आया तो बिलकुल allowed नहीं है, दोनों लेकर आएगा, तभी अर्थात हम यहाँ पर common की बात कर रहे है हम उन आयाओं को ले रहे हैं, those elements those elements are taken उन आयाओं को लिया जाएगा, which are in both A and B, जो दोनों में हैं, मतलब पहले में हैं और दूसरे में हैं, उनहीं आयाओं को लिया जाएगा intersection के अंतरगत, अर्थात हमें urbanist, या हम कह सकते हैं, common elements को लिया जाएगा, मतलब हम urbanist, आयाओं को लेंगे, वो हमारे intersection के part होंगे, एक general logic से अगर मैं इसको समझाओं, तो आपने देखा होगा कि हमारे देश में oting होती है, oting दिया जाता है oting की government ने condition बनाई, यह बनाई कि वही person oting दे सकता है, जिसकी nationality Indian हो, और उसकी उमर 18 से जादा हो अब वहाँ पर जो commission है, जो oting ले रहा है, उसके पास जिब candidate गया oting देने के लिए, तो उसने चेक किया कि उसकी nationality Indian तो है बट 18 साल से कम उमर है तो उसको oting के लिए allowed नहीं किया जाएगा अगर मा लीजी उसकी nationality Indian नहीं है 18 साल से वह जादा है, तो भी oting के लिए allowed नहीं किया जाएगा ना तो nationality Indian है, ना तो 18 साल से जादा कभी allowed नहीं किया जाएगा हाँ केवल उसी बंदे को allowed किया जाएगा जिसकी निसनलिटी भी इंडियन हो और 18 साल से ज़्यादा उमर भी हो अर्थात मुझे उन आवयों को लेना होता है जो A और B दोनों में हैं अगर केवल A में हैं केवल B में हैं बिल्कुल नहीं है तो बिल्कुल हम सेलेक्ट नहीं करेंगे हाँ अगर वो दोनों में हैं A में भी हैं और B में भी हैं तो हम उनको सेलेक्ट कर लेंगे उनको हम चोज़ कर लेंगे एक्जामपल के तौर पर मालीजे मैंने A लिया सपोच करिए A लिया मैंने A, B, C B लिया मैंने B, C, D, E अब यहाँ पर अगर बात करूँगा मैं A इंटरसेक्शन B की तो आपको दिख रहा होगा B and C common in both तो B and C will be the A इंटरसेक्शन B यही A इंटरसेक्शन B के अंतरगत लाई करेगा A इंटरसेक्शन B में आएगा आई होप यह चीज किलियर हुई होगी यह अभी बहुत ज़्यादा डिटेल में होगा लेकिन अभी केवले एक जनरल रूप रेखा आपके माइंड में सेट करने की मैं कोसिस कर रहा हूँ आई होप यह चीज आप समझ पा रहे होगी इसका भी मैं अगर बेन डाइग्राम रेप्रेजेंटेशन देखूँ देखिए इंटरसेक्शन इंटरसेक्शन आन बेन डाइग्राम अब आपको इसमें भी दो सेट दिये जाएंगे और उन दो सेट जो आपको दिये जाएंगे उनका नेचर वही होगा जो मैंने यूनियन के दौरान आपको बताया अर्थात पहला नेचर यह हो सकता है जो मैंने कहा विन देर आर सम एलिमेंस आर कामन इन बोत अगर कुछ दोनों में कामन है भई ऐसे दो सेट आपको दिये जाएंगे जिनके बीच कुछ ना कुछ कामन है दूसरी सिच्वेशन आपको दी जाएगी वेन देर आर नो एलिमेंस नो एलिमेंस आर कामन इन बोत कुछ कामन ही नहीं दोनों में यह सिच्वेशन दी जा सकती है तीसरी केंडिशन जो मैंने भी दिया था when when one set is subset of other one set is subset of other एक set दूसरे का क्या हो? subset हो अब आप समझो यहाँ पर properly जैसे मैं कामन की बात करूँ तो आपको पता है कि बेन डाइग्राम पे उन दो sets को कैसे रिपरेजन किया जाता है एक set ए रहता है, एक set ए रहता है यह यू रहता है इस दोरान जो मैं set करूँगा वही a union, a intersection b होगा यह a है यह b है यह region जो होगा वही a intersection b है मतलब आपको ना इस side का लेना है ना उस side का लेना है जो common situation में रेशियो में, common position में है उसी को हम लोग यहाँ पर intersection b की category में लेकर चलेगे दूसरा देखिएगा मैंने का जब दोनों के बीच कुछ common ही नहीं हो तो आपको पता दोनों circle अलग लग रखे जाते हैं इस दोरान अगर मैं a intersection b की बात करूँगा तो आ हमेशा 5 आएगा कभी भी null set ही आएगा जब उनके बीच कुछ common ही नहीं है उस समय intersection हमेशा क्या रहेगा 5 रहेगा तीसरी situation जब एक set दूसरे का subset हो let मैंने कहा a is the subset of b अब इसका मतलब b super set होगा b के अंदर a होगा आपको पता अची तरह से यह a है उसके उपर कौन है b है मतलब a b में समाया है अगर समाया है तो हम देखेंगे पूरा का पूरा a ही तो common है तो मैं लिख दूँगा यहां पर a intersection b जो होगा वह super नहीं बलकि इस बार subset के बराबर होगा union के दौरान super set के बराबर union बनता था intersection के दौरान subset के बराबर intersection बनेगा अगर यहीं पर b subset a होता तो जो a intersection b होता वह आपका क्या हो जाता b के बराबर हो जाता याद रखिएगा इसमें जो subset होगा वही intersection b होगा इसको आप लोग लिख लीजिएगा समझ लीजिएगा अहीं होब यह चीज clear हुआ होगा एगर दो set दिये गए हैं डाइग्राम की मदद से उनको हम प्लाट करके उसमें से union और intersection निकाल सकते हैं तीसरा operation देखिएगा आप सभी लोग difference of two sets difference of two sets दो sets का अगर मैं difference अरथात अंतर देखूँ देखिए एक चीज होता है योग और सारी एक होता है difference और एक होता subtraction घटाओ और अंतर में फरक है घटाओ दो numbers के बीच करने के दोरान आपको पता है कि मतलब indicate करना पड़ता है किसे से किसको घटाया जाए difference अरथात पहले से दूसरे को घटा सकते हैं दूसरे से पहले को घटा सकते हैं मतलब difference करने की बात यहां पर दो सेट के बीच में की जाएगी अगर हम लोग difference को कहें तो difference मैंने पहले देखा यहां पर मैंने लिखूं यहां पर consider any consider any two sets two sets A and B अगर मालिजे मैंने दो सेट A और B लिए तो difference between them ध्यान देना सभी लोग difference between them them is denoted by is denoted by A difference B मतलब A से B का difference B difference A B difference A और एक last होता A symmetric difference B यहां पर जो अगला होगा वह आपका A symmetric difference B कहलाएगा symmetric difference मैं अभी इसके बारे में आपको बताता हूँ symmetric difference सबसे पहले A difference भी देखिए इसकी definition x is said that x x belongs to A but x does not belongs to B मतलब इसकार्थे हो गया जो A में हो A में हो B में ना हो B में ना हो दूसरा देखिएगा आप सबी लोग मैं इसमें लिखूंगा x is said that x x belongs to B आप समझ गये होंगे but x does not belongs to A क्या लिखा जाएगा definition में मतलब इसमें मैं मैं कहूंगा कि B में हो B में हो A में ना हो लास्ट देखिए सेमेट्री डिफरेंस इसको कुछ ऐसे लिखा जाता है A डिफरेंस B यूनियन B डिफरेंस A मतलब A डिफरेंस B और B डिफरेंस A का यूनियन होगा अर्थात मैं कह सकता हूँ जो किसी में उभैनिस्ट ना हो मतलब जो ए डिफरेंस भी होगा जो केवल A का है और जो केवल B का है जो किसी में कामन नहीं है उसको उठा के एक सेट में रख दीजिए वह आपका सिमेट्रिक डिफरेंस कहलाएगा यहाँ बात में एक्जामपल से आपको समझाता हूँ जैसे माली जे मैंने लिखा A यहाँ पर मेरे सामने A, B, C, D, E एक दूसरा सेट है B जिसके पास सब पोच करें B, E, F, G, H अब देखिए सबसे पहले मैंने कहा कि A डिफरेंस B मैं अगर A से B को डिफर करूँ क्या होगा? जो A में है, B में नहीं है कौन-कौन देखिए सद्धान दीजेगा सब लोग जो A में है, जैसे A B कामन है, C, D तो हमारे पास क्या हो जाएगा? A हो जाएगा, C हो जाएगा, D हो जाएगा जो केवल A में है, B में नहीं है दूसरी बात अगर हम लोग करें अगर हम B डिफरेंस A करेंगे तो जो केवल B में है जैसे B छोडो, E छोडो यह अफ लेते हैं, G लेते हैं और यह अच लेते हैं तो यह आपके पास क्या हो जाएगा? B डिफरेंस A अब इन दोनों का अगर मैं यूनियन कर दूँ A डिफरेंस B और B डिफरेंस A अगर हम इन दोनों का डिफरेंस का यूनियन कर दें तो हमें क्या मिलेगा? A सिमेट्रिक डिफरेंस B अर्थात मैं लिख सकूँगा A, C, D, F, G, H आपने देखा जो कामन थे हट गए जैसे कौन कौन कामन था? B था, E था इन दोनों को आपने हटा दिया बाकि उसके सभी जितने थे और इसके जितने सभी थे उसको उठा दिया तो यहाँ पर A सिमेट्रिक डिफरेंस B बन गया आई होप एक्जामपल समझ में आया होगा जिससे आप डिफरेंस कंसिदर कर सकते हैं अब इस डिफरेंस को भी बेन डाइग्राम पर देखा जा सकता है डिफरेंस आन बेन डाइग्राम ध्यान दीजेगा तो सारी बात यहीं समझ में आ जाएगी बेन डाइग्राम अब बेन डाइग्राम जब बनाएंगे दो सेट तो देना ही पड़ेगा और दो सेट मैं आपको दूँगा तो दोनों सेट तो उसी तरह से रहेंगे न मतलब उनकी क्या क्या possibility हो सकती है वही possibility फिरन common in both मैं साट में लिख रहा हूँ आप लोग समझ जाईएगा common in both अगर दोनों में कुछ common है दूसरा not common in both not common in both कुछ common नहीं है suppose करिए अब तीसरा when one is a subset of another one is subset आप another दूसरे का subset हो अगर suppose करिए तीन situation तो दो sets में आनी ही आनी है अब इन तीनों situations को कैसे हम track करेंगे समझते हैं कैसे इसको समझ पाएंगे मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले मैंने का when common in both यहाँ पर देखिए structure बना दो set मैंने लिया मतलब यहाँ पर इस तरह से ब्रेंजन किया यह देखिए वह common है तो plotting ऐसे ही होगी अब ऐसा हो गया तो जो a region है जो केवल a में है यही आपका a-b है a जो region है यही आपका b-a है और इन दोनों को उठा के एक जगा रख दीजिए तो यह a symmetric difference b है बीच से कोई मतलब नहीं कामन हट गया पूरी दर से इधर आजाईए अब जब कुछ कामन ही नहीं देखिए रखा कैसे जाएगा यह alex से a होगा यह alex से b होगा इस समय पूरा का पूरा जो a होगा वही a-b होगा और पूरा का पूरा जो b होगा वही b-a होगा और a symmetric difference b की बात करो तो आपका सीधा सीधा आप a union b कह सकते हैं वही कुछ सोचना ही नहीं पूरा a लेना है पूरा b लेना है a symmetric difference b आपका a union b ही हो जाएगा कोई कामन ही नहीं तो यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं अब हम तीसरा देखते हैं जब हमने कहा कि एक set suppose करी दूसरे का subset है लेट मैंने कहा a the subset आप b देखे कैसे बन कर सामने आएगा आपका u है a subset है b का दो b सूपर है और a उसके अंदर है a उसके अंदर है ध्यान दीजेगा अब इस समय अगर हम a minus b की बात करेंगे a difference b की बात अब सोचिए जब a अंदर समाया ही है a के पास ऐसा कुछ है क्या जो b के पास नहीं है पूरा का पूरा b जो है या हम कहते पूरा का पूरा a ही b का पार्ट है इस समय a difference b फाई होगा नल होगा मतलब कुछ नहीं है जबकि अगर मैं b difference a की बात करूँगा यह जो region बच रहा है मेरा यही b difference a होगा और मैं a symmetric difference b की बात अगर करूँगा तो आपको पता है कि इसका जब हम union फाई के साथ करेंगे तो कोई परिवर्टा नहीं आएगा सीधा वह b minus a के बराबर ही रहेगा इसमें कोई change नहीं होगा मतलब वह element जो common नहीं दोनों में तो यह जो shaded है जो b minus a है वही आपका asymmetric difference b बना रहेगा यही चीज़ उल्टा हो जाएगा अगर b subset a का होता उस समय आपको पता है b minus a फाई हो जाता a minus b आपका वह region होता और वही asymmetric difference b भी होता I hope इस figure के process को आप समझ पाएं last हम एक और operation हम लोग का बच रहा है complementation यहीं से मैं आज इस class को रोकूंगा आप लोग इतना समझे इसको properly complementation opposite complementation generally क्या होता है समझे हम ऐसे कह दें कि जैसे हमारी अपनी target decide होता है goal achieve करने का process होता है मैं देखता हूँ कभी तक मैंने कितना achieve कर लिया और कितना मुझे अभी achieve करना है final destiny पर पहुचने के लिए जो पहुचने के लिए बचा है वही मेरा complementation है जिसे सरीर में आपको पता है कि हम लोग सरीर के पूरे nutrients को पूरे करने के लिए केवल हम भोजन पे dependent नहीं रहते हैं हम milk लेते हैं fruits लेते हैं कुछ vitamins लेते हैं कुछ अलग तरह के हम uses करते हैं जिसके बाद हमारी पूरी diets complete हो पाती है पूरे nutrients final हो पाते हैं वो हमारे सब compliment food है जो हमारी सरीर की sport person देखिए जितने भी athletes हैं वो सब लोग इस तरह की चीज़ों को use करते हैं वो उनका compliment food है उसी प्रकार से हर एक समूह का अपना एक complimentation होता है मतलब वो चाहता है को complete हो जाए उसी तरह हर set चाहता है कि वह universal हो जाए मतलब वो अगर universal हो गया तो वो complete हो गया अर्थात हम यह कह सकते हैं कि किसी set को universal में होने से जितने elements कम पढ़ रहे हैं वो ही उसके complimentation है यहाँ पर किसी दो set की जरुवत नहीं पढ़ेगी एक ही set को universal से relate करना पढ़ेगा मैंने कहा consider a set a माल लिजे मेरे पास एक set a है then complimentation of a complimentation of a is denoted by यहाँ दीजे कैसे कैसे denote किया जाएगा a compliment ऐसे c लगा जा सकता है a के उपर बार लगा जा सकता है a dash लिखा जा सकता है इन सभी की definition देखे क्या होगा मैं इन तीनों की definition एक साथ बता रहा मैं लिखूंगा x is such that x x belongs to u but x does not belongs to a मतलब x u में तो हो लेकिन a में ना हो अर्थात a के elements को छोड़ करके जो बचे u के elements होते हैं universal के होते हैं वही हमारे complimentation होते हैं अर्थात मैं लिख सकता है u minus a मतलब आप u के उन elements को ले लो जो a में मतलब यह ऐसे हैं कैसे हैं जो a के elements उनको छोड़ कर बाकी जो u के elements उनको ले लीजिए तो वही आपके complimentation है एक example मैं इहीं पर दिखाता हूँ आपको समझ में आएगा मैंने लिखा a is equal to a मैंने लिखा a 1, 2, 3, 4 suppose करिए u आपके पास suppose करिए universal उस समय एक से लेके 10 तक के elements थे इस समय अगर मैं कहता कि what about a compliment मतलब a के compliment में वही elements होंगे जो a को complete अर्थात universal के बराबर बनाएंगे चार तक तो उसने achieve करी लिया था चार के बाद जो बचरा जिसे 5 6, 7, 8, 9, 10 यह सब के सब इसके complimentation में हैं अर्थात यह a जो है इसका complimentation है और यह भी इसका compliment है दोनों एक दूसरे के compliment है दोनों अगर मिलेंगे तभी universal के बराबर हो पाएंगे universal के equal हो पाएंगे अगर इसको भी हम bend diagram से देखना चाहें देखिएगा by bend diagram अगर हम इसको भी bend diagram से देखना चाहें तो हम इसको कैसे समझ पाएंगे ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आप plotting करोगे universal के अंदर हम लोग u को दिखाएंगे सबसे पहले इसके बाद आपका set है ओ एकेला ही है थोल्ड कर दीजिए यह set a है अब a को छोड़ दीजिए बाकी जो universal में बचा है वही आपका कॉंप्लिमेंटेशन है जैसे बचा रीजन यही तो है ना हमारे पास इस रीजन में जितने elements लाई करेंगे वह सब के सब एक कॉंप्लिमेंट कहलाएंगे एक का कॉंप्लिमेंटेशन कहलाएंगे अर्थात इस circle को इसके साथ मिला दो you के बराबर हो जाएंगे इसके कॉंप्लिमेंट के equal हो जाएगा I hope यह operation का process और जो भी मैंने यहाँ पर बताने की कोसिस करी वह आपको समझ में आया होगा हम लोग एक पड़ाव complete किये हैं लेकिन अभी इस पर बहुत कुछ करने की जरूरत होती है जो course के during हम लोग यहाँ पर प्रापर लेके चलें होगे मुझे पूरा भरोसा है कि मैंने एक जो effort दिखाया जो मैंने आपके लिए करने की कोसिस करी हो आप सभी को समझ में आया होगा और समझ में आया होगा तो आप्रिसियेट जरूर करेंगे हम लोग अगली कड़ी में फिर से ऐसे मिलेंगे इसी तरह के topics के साथ इसी तरह के practice session या lectures के साथ concept के साथ और इस पूरी प्रक्रिया को हम लोग fulfill करेंगे Thank you so much, धन्यवाद